हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये है iOS 16.6 का RC वर्जन, यानी कि रिलीज कैंडिडेट वर्जन, यानी कि फाइनल वर्जन, जो कि रहेगा आप लोग के लिए पब्लिक स्टेबल वर्जन और बेटा टेस्टर्स के लिए RC वर्जन। मतलब यही जो वर्जन है वो आप सबके फोन पे देखने मिलेगा आपको कुछ ही दिनों में। अब वो कौन सा दिन होता है, क्या होता है, वो आगे देखेंगे। फिलहाल जो iOS 16.6 का RC वर्जन है उसका Update size है 5.36 GB। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पूरा iOS system री इंस्टॉल होता है। वैसे इतना बड़ा अपडेट आप लोग को नहीं आएगा, एक जीबी डेढ़ जीबी का अपडेट आएगा आपके फोन पे स्टेबल वाला, उसको आप लोग अपडेट कर सकते हैं। जब आएगा उसकी वीडियो में उस टाइम पे बना के आपको बताऊंगा। अपडेट से पहले जो iOS version था वो भी 16.6 था, क्योंकि बीटा वर्जन है, beta 1, beta 2, beta 3, beta 4, beta 5 और फिर ये RC वर्जन आया है। अपडेट से पहले का अवेलेबल फ्री स्पेस था मेरे iPhone 14 प्लस में 50.57 GB का। अपडेट से पहले का जो build number था उसके एंड में ए था और अभी के जो build number है उसके एंड में कुछ नहीं होगा, देखते हैं आगे। और अपडेट के पहले का जो modem फर्मवेयर था वो था 1.80.02। अपडेट के बाद यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो है बढ़ गया है, 51.48 GB हो गया है। तो ये अच्छी बात है, मतलब स्टेबल वर्जन में भी हो सकता है आपके फोन में अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो बढ़ जाए। और अपडेट के बाद यहाँ पे जो build number है वो है ट्वेंटी जी सेवेंटी फाइव, इसके एंड में कोई लेटर नहीं है, यानी कि यही फाइनल स्टेबल वर्जन आपका रहेगा। अगर एप्पल ने कोई रिलीज कैंडिडेट 2 निकाल दिया तो अलग बात है, अदरवाइज यही रहेगा। और अपडेट के बाद आपको modem फर्मवेयर में कोई चेंज देखने नहीं मिलेगा बीटा वर्जन से, लेकिन आप स्टेबल वर्जन से स्टेबल वर्जन पे जाएंगे उस टाइम पे देखने मिलेगा। तो 1.80.02 यहीं पे आपको नजर आ रहा है फिलहाल। अब यहाँ पे इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है वो देखते हैं, लेकिन उससे पहले ये चीज देख लीजिए कि जब भी कोई RC वर्जन का अपडेट आता है, पहले आपने देखी होगी वीडियोस या फाइनल स्टेबल वर्जन की, उसमें यहीं पे लिखा होता है कि इसमें नया क्या है। लेकिन इस बार पहली बार एप्पल ने यहाँ पे नया क्या इस अपडेट के अंदर है वो मेंशन नहीं करके रखा है। तो ऐसा क्यों है ये एप्पल ही जाने, शायद इसके अंदर उतना उनको कुछ नजर नहीं आया नया, इस वजह से ऐसा है। एनीवेज जो फाइनल वर्जन होगा उसमें क्योंकि हम बीटा 1 से लेके RC वर्जन तक के जितने अपडेट्स और जितने चेंजेस है वो कवर करेंगे, तो उसमें आपको कुछ ना कुछ नया जरूर देखने मिलेगा। अब यहाँ पे ये वाला जो अपडेट है 16.6 का, इसमें एक चीज जो एप्पल ने इंट्रोड्यूस किया था इनिशियली वो थी कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन, लेकिन कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन जो है अब बिल्कुल भी यहाँ पे कहीं नजर नहीं आ रहा है। तो हो सकता है कि आपको भी फाइनल स्टेबल वर्जन में ये चीज देखने को ना मिले। तो ये एक चीज नई होनी चाहिए थी इसके अंदर, लेकिन फिलहाल इसके अंदर ये चीज नई नहीं है। इसके अलावा RC वर्जन के अंदर पर्टिकुलरली 16.6 में तो काफी कुछ नया है, लेकिन RC वर्जन के अंदर आपको कुछ भी नया इसके अलावा देखने नहीं मिलने वाला। Release Notes एक बार हम चेकआउट कर लेते हैं क्या हमको वहां पे कुछ देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही स्टेबल अपडेट है अकॉर्डिंग टू एप्पल, इसलिए यहाँ पे कुछ नोन इश्यूज नाम की चीज रह ही नहीं गई है। यहाँ पे एक रिजॉल्व इशू है जो कि एप्पल ने फिक्स किया है पेयरिंग मैटर एक्सेसरी का, जो आपके और मेरे कुछ काम का नहीं है, आप लोग यूज नहीं करते आए नो। और होम से रिलेटेड, एप्पल होम से रिलेटेड वो एक एक्सेसरी है। और यहाँ पे एक्सकोड के अंदर एक नोन इशू है, इसके अलावा कोई भी नोन इशू नहीं है। तो काफी सेंसिबल डिसीजन है। अगर आप फिलहाल बीटा वर्जन पे नहीं जा रहे हो iOS 17 के और स्टेबल वर्जन पे रह रहे हो iOS 16.6 के, तो ये एक अच्छी बात है, कोई इशू नहीं है उसके अंदर। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आप जो है 17 के बीटा वर्जन पे ही जाए, क्योंकि यहाँ पे स्टेबिलिटी जो है वो ज्यादा है और आपको पीस ऑफ माइंड चाहिए तो iOS पे रहना ज्यादा सही डिसीजन है। अब यहाँ पे network का परफॉर्मेंस जो है अच्छा है, कोई इशू इसके अंदर है नहीं। जो भी सिम कार्ड आप चला रहे हो अच्छा ही उसमें आपको एक्सपीरियंस देखने मिलेगा। Wifi, Bluetooth, air drop, hotspot सब सही है। और रही बात बैटरी लाइफ की, तो बैटरी लाइफ भी आपको iOS 17 के मुकाबले फिलहाल तो iOS 16 में काफी बेहतर देखने मिल रही है। iOS 17 में हो सकता है सीधा iPhone 15 सीरीज की बैटरी बेटर देखने मिले, क्योंकि अभी तक इतनी अच्छी बैटरी लाइफ वहां पे देखने नहीं मिली है। रही बात बैटरी हेल्थ की, तो यहाँ पे 100% है, उसमें कोई इशू आपको नहीं आना चाहिए। और 16 जो है वो बैटरी हेल्थ ईटर नहीं है। 17 का बेटा 1 था, लेकिन अभी 17 के बेटा 2 और 3 भी जो है सही काम कर रहे हैं, तो बैटरी हेल्थ में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। अब परफॉर्मेंस की बात करें तो ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, ऐप क्रैशिंग वगैरह आपको कुछ खास देखने नहीं मिलेगी। ऐप जो है प्रॉपरली अपडेट करते रहना, यहाँ पे ऐप स्टोर में चले जाना और उसके बाद यहाँ पे जो आपका फोटो होती है वहां पे स्वाइप डाउन करके एप्लीकेशन को आप जो है अपडेट करते रहिए। देखिए मैं कैसे अपडेट करके रखता हूँ, जब तक कि कोई इशू आपको नजर नहीं आ रहा है, मतलब कोई न्यूज है कि हाँ व्हाट्सएप क्रैश हो रहा है आफ्टर अपडेट, तो आपको अपडेट करने में ही भलाई होती है। और बेंचमार्क एक बार चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पे हिस्ट्री में चलते हैं। सबसे पहले सीपीयू का स्कोर देखते हैं। पिछला अपडेट 11 जुलाई को आया था, 17464572 था सिंगल और मल्टी कोर स्कोर, और आज है 17464572। तो 19-20 का फर्क हमेशा रहता ही है और वही है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको कोई ज्यादा डिफरेंस देखने नहीं मिलेगा। और आज का जो स्कोर है वो है 1743 और 4665, तो यहाँ पे 19-20 का फर्क हमेशा जो रहता है वो यहाँ पे भी सीपीयू स्कोर में है, अदरवाइज कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। और 11 जुलाई का जो जीपीयू का स्कोर था, गेमर्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है, 12,589 था और आज का है 12,535। तो अगेन 19-20 का फर्क है, कोई मेजर चेंज यहाँ पे है नहीं, तो आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। अब कैलेंडर में देख लेते हैं तो जो अपडेट है फाइनल stable वर्जन का, हो सकता है कि अगले वीक के मंडे को, ट्यूसडे को आपको देखने मिल जाए, और सेम वीक में ही आपको हो सकता है iOS 17 का अगला बेटा वर्जन भी जो है वो देखने मिल जाए। तो दो अपडेट जो है एक्सपेक्टेड है जुलाई के मंथ में, तो ये चीज आती है या नहीं आती वो देखने वाली बात होगी। वैसे आरसी वर्जन आ चुका है, तो अगर आरसी 2 नहीं निकालता तो बहुत जल्दी ही एप्पल जो है iOS 16.6 stable update release कर देगा। तो ये थी कहानी दोस्तों iOS 16.6 के आरसी वर्जन की। क्या आप स्टेबल पे हो, बेटा पे हो, iOS 17 के बेटा पे हो, जहां कहीं भी हो, अपने एक्सपीरियंस जो है आप कमेंट में लिख के मुझे बता सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.